Hello everyone, welcome to simple food and recipe. मैं रानी लता आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने recipe channel में। आज हम बनाने जा रहे हैं दालों का डोसा, प्रोटीन युक्त डोसा बनाने जा रहे हैं। बहुत ही आसान तरीके से और झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। तो हम ले रहे हैं आधा आधा कप Channa dal, धुली mung dal, अरहर दाल और इसमें हम मिक्स कर रहे हैं दो कप चावल। इन सभी दालों और चावलों को हमें रात भर भिगो के रखना है एक बड़े बर्तन में। अच्छे से पानी में डिप करके रखना है जिससे कि हमारी दाल और चावल अच्छे से भीग जाए। सुबह मॉर्निंग में मैंने देखा कि हमारे जो दाल और चावल हैं वो अच्छे से फूल कर तैयार हो गए हैं। तो अब हमें इन्हें दो तीन बार साफ़ पानी से धुलना है, साफ़ करना है। उसके बाद हमें इनका पानी निथार लेना है और इनको हमें पीसना है मिक्सी के जार में डाल के और बनाना है एक dosa better. जैसा हम डोसे का बैटर बनाते हैं उसी तरह से हमें ये बैटर तैयार करना है। तो मिक्सी के जार में मैं डाल रही हूँ दाल और चावल भीगे हुए, फूले हुए, और इस तरह से मैं एक बैटर तैयार कर लूँगी डोसे वाला। तो इसको मैंने सुबह ही पीस के रख दिया है, नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार और अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो मैं अब इनको दिन भर रेस्ट के लिए रख दूँगी और फिर मैं दो तीन घंटे के बाद इसका डोसा बनाऊँगी। तो इसके बीच हमें बना लेने हैं कुछ चटनियाँ। तो मैं बना रही हूँ नारियल की चटनी बिना टमाटर के। तो यहाँ पर मैंने नारियल लिया है, kacha nariyal. तो इसके साथ मैं मिक्स कर रही हूँ मूंगफली, दो सूखी लाल मिर्च और जीरा। तो इन तीनों चीज़ों को हमें भूनना है लो फ्लेम पर एक आयरन के तवे पर, और इन तीनों चीज़ों को हमें मिक्स करना है नारियल की चटनी में। तो इस तरह से हमने जो मूंगफली, जीरा और सूखी लाल मिर्च भुनी है उनको ठंडा कर लेना है। और अब मैं रख रही हूँ लो फ्लेम पर एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिया है एक टेबल स्पून तेल, और तेल को गर्म करने के बाद हींग, जीरा और हरी मिर्च, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और ये गरम मसाला, और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। तो आप सभी मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मैं यहाँ पर हल्का डाल रही हूँ। और अब मैंने तड़का होने के बाद डाल दिए हैं ये उबले हुए आलू। आलूओं को हमने चार पीसेस में कट कर लिए हैं और फिर हमें लो फ्लेम पर ही इस तरह से मसाले में मिलाने, मिलाते हुए भूनना है और हमें इनको लो फ्लेम पर भूनना है और स्वाद के अनुसार नमक डाल देना है। और इसमें अगर आपको और ज़्यादा मसाले डालने हैं तो आप डाल सकते हैं। तो मैं इनको ढक के रख रही हूँ लो फ्लेम पर भूनने के लिए। जब तक हमारे मसाले वाले आलू भुन रहे हैं तब तक मैं बना लेती हूँ दो चटनियाँ। तो फर्स्ट मैं बनाने जा रही हूँ नारियल की चटनी। तो मिक्सी के जार में मैं पहले डालूँगी ये भुना हुआ मूंगफली, जीरा और दो सूखी लाल मिर्च। ये ठंडी हो गई हैं तो इन्हें मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब मैं डाल रही हूँ नारियल। नारियल के हमने बारीक पीसेस कर लिए थे और अब मैं डालूँगी खटाई और इसके बाद मैं डालूँगी नमक और थोड़ा सा पानी। ये सभी चीज़ें डाल करके मैं बना लूँगी नारियल की चटनी। तो इस तरह से मिक्सी के जार में डाल के हमने ये सभी चीज़ों को बारीक करके पीस लिया है। तो इस तरह से हमारी नारियल की चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब इसी मिक्सी के जार में हम बनाने जा रहे हैं green chutney. तो green chutney हम बना रहे हैं, मेरे पास है हरा धनिया और ये है मरवा जिसको bantulsi भी बोलते हैं, और दो हरी मिर्च और जीरा है साथ में, और दो बड़े चम्मच ले रही हूँ मैं दही, एक नींबू का रस। तो ये चीज़ें ही मैं डाली हूँ और फिर हमें ढक्कन लगा के बारीक करके पेस्ट बना लेना है चटनी का। तो इस तरह से हरी चटनी भी हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो हरी चटनी और नारियल की चटनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम देख रहे हैं कि लो फ्लेम पर हमने अपने आलू भूनने के लिए रखे थे, तो हमारे आलू किस तरह से भूनकर तैयार हुए हैं तो आप देख रहे होंगे हमारे जो आलू हैं वो इस तरह से भूनकर तैयार हुए हैं। तो अब हमें इन आलूओं को दूसरी साइड रख देना है क्योंकि आलू अच्छे से भुनकर तैयार हो गए हैं। तो अब फ्लेम से उतार करके कढ़ाई को मैंने दूसरी साइड रख दी है और अब मैं रख रही हूँ तड़का पैन। तो तड़का पैन को लो फ्लेम पर रखा है, उसमें डाल दिया है छोटी चम्मच मस्टर्ड ऑयल, जीरा, राई और करी पत्ता डाल करके हमें इस तड़के को देना है नारियल की चटनी में। और मैंने आधा चम्मच डाल दी है कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। तो इस तरह से तड़का हमारा तैयार हो गया है। तो अब हमें इस तड़के को डालना है नारियल की चटनी में। इस तड़के को डालने से नारियल की चटनी का स्वाद बढ़ जाता है। तो आप सब भी इस तरह से तड़का बना करके, इस तरह से नारियल की चटनी बना करके तड़का लगा सकते हैं। और ये हो गई तड़के वाली नारियल की चटनी।
तो अब हम तैयारी करते हैं डोसे की। तो आज हम दाल वाला डोसा बनाने जा रहे हैं और बहुत ही प्रोटीन युक्त, बहुत ही हेल्दी डोसा है। खाने में भी टेस्टी है, बच्चों से बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आता है। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप सभी मुझे सपोर्ट बनाएं, मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अपनी फैमिली में मेरी वीडियो को शेयर सब्सक्राइब करें। और आप किस तरह से डोसा बनाते हैं आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। और आप सभी के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ सपोर्ट बनाएं, सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस तरह से हमारा पहला डोसा दाल का बनकर तैयार हो रहा है। तो इस तरह से लो फ्लेम पर मैंने ये डोसा तैयार किया है, फ्लेम हाई नहीं रखी है। उसके बाद जब मैंने इस डोसे को फैला दिया है तो मैंने मीडियम फ्लेम कर दी है। तो आप देख रहे हैं डोसे को हम हाथ से ही पलट सकते हैं। तो दाल का डोसा चिपकता नहीं है, बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही इजीली हम इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर आप इवनिंग टाइम में बना सकते हैं। और ये खाने में टेस्टी तो होता ही है, लेकिन इसको हम बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। हेल्दी रेसिपी है, प्रोटीन युक्त। तो इस तरह से हमारे डोसे बनकर तैयार हो गए हैं। तो इसी तरह से मैं सभी डोसे तैयार कर लूँगी। और फिर जब हमारे डोसे बनकर तैयार हो जाएंगे तो फिर हमें बनानी है एक थाली। तो मैं थाली रख रही हूँ और उस थाली में मैं जमाने जा रही हूँ दो डोसे। और ये है तड़के वाली नारियल की चटनी और साथ में हरी चटनी। तो इधर साइड में मैं साथ में रख रही हूँ नारियल की चटनी के साथ हरी चटनी। और ये हमारे मसाला आलू भुने हुए, ये हमने रख दिए हैं मसाला आलू, बहुत ही टेस्टी हैं। तो आप सब एक बार इस तरह से ये दाल डोसा चटनियाँ बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको मेरी ये रेसिपी, ये थाली कैसी लगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। तो इस तरह से मेरी ये दाल डोसा थाली बनकर तैयार हुई है, दो चटनियों के साथ, मसाला आलू के साथ। आप ज़रूर कमेंट कीजिए और बताइए आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। रखिए अपना ढेर सारा ख्याल, तब तक के लिए take care and bye bye everyone.